देखिए, देश में इन दिनों चर्चा रोजगार की हो रही है और ऐसे में रोजगार को लेकर लगातार युवाओं की भी मांग है कि अधिक से अधिक उनको अवसर उपलब्ध कराया जाए। वैसे वैसे सत्रहवीं लोकसभा की बात कर ली जाए तो सत्र का समापन हो चुका है और कुछ ही दिनों बाद देश में चुनाव होने वाले हैं, लेकिन सरकार की तरफ से यह दावा किया गया है कि सबसे सफल कार्यकाल रहा है। इसके अलावा जो युवाओं को रोजगार का भी एक बेहतर माध्यम उपलब्ध हुआ है इस कार्यकाल में। वैसे इन्वेस्टर क्या सोचते हैं ये जानना जरूरी है, क्योंकि बड़ी जिम्मेदारी इनके कंधों पर भी रही है, चाहे उत्तर प्रदेश की सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो। हमारे साथ काशी हिंदू विश्वविद्यालय में जो अलग-अलग जगहों से इन्वेस्टर आए हैं वो जुड़े हैं, हम उनसे बात करेंगे। अ, सर, अ, हम जानना चाहेंगे कि अब के हालात में और पहले के हालात में क्या अंतर आया है?
सी मुझे ऐसे लगता है कि पहले जैसे अ, मतलब कोई भी आइडिया होती है उसको थोड़ा सा तो भी जैसे हम सीड फंडिंग बोलते हैं कुछ तो फंडिंग लगता है। अगर वो है तो वो कुछ आइडिया पे काम कर सकते हैं। अगर वो आइडिया अगर थोड़ा भी सक्सेसफुल हो जाता है तो हम जैसे प्रोफेशनल इन्वेस्टर फिर उसको आगे लेके जा सकते हैं। शुरू में मेरा मानना ऐसा है कि वो फंडिंग नहीं था तो इसलिए जो आइडिया जो जाम होती है वो हमारे तक आती नहीं थी। अब जो है बड़े पैमाने पे आती है क्योंकि गवर्नमेंट से जैसे प्रयास करके ग्रांट है जो सिर्फ आपको ट्राई करने के लिए ग्रांट देती है। और जैसे इतने इंक्यूबेशन सेंटर है, जैसे यहाँ पे अटल इंक्यूबेशन सेंटर है, वैसे देश में इतने सारे हैं, वो सब जगह पे जो भी अगर वो इंक्यूबेशन सेंटर में रजिस्टर होता है और वहाँ पे वो अपना कोशिश करता है, उसके लिए उनको ग्रांट मिलता है बगैर कोई इक्विटी देते हुए।
जी।
ओके, तो वो अगर कुछ प्रयास करके अगर कुछ लाते हैं तो फिर उसको आगे लेके जाते हैं। जैसे हम जैसे ये यहाँ पे जितने भी प्रोफेशनल इन्वेस्टर है उसको फिर उसको हम आगे लेके जा सकते थे इस वजह से। हाँ
जी सर, एक सरल शब्दों में हम समझेंगे कि जब भी रोजगार की बात होती है तो सरकार हो या एक पढ़ा लिखा व्यक्ति हो, वो ये कहते हैं कि स्टार्टअप एक शब्द आता है, तो आम व्यक्ति इसको कैसे समझे कि स्टार्टअप होता है क्या?
बिल्कुल। तो स्टार्टअप क्या होता है, एक कोई भी नया आइडिया जो रहता है उसको हम आगे लेके जाते हैं एग्जीक्यूट करने के लिए, ठीक है, वो एक स्टार्टअप है। रोजगार की आपने बात की, प्राइवेट जॉब्स रिड्यूस हो रहे हैं, ठीक है, गवर्नमेंट जॉब्स भी over a period of time कम ही होने वाले हैं, तो रोजगार कहाँ से जनरेट होगा, उसके लिए खुद को कुछ करना पड़ेगा, राइट। और उसके लिए ये स्टार्टअप इंडिया जो इनिशिएटिव मोदी जी लेके आए 2016 में, स्टार्टअप India stand up India, ये बहुत ही बढ़िया इनिशिएटिव रहा है गवर्नमेंट का, मैं तो बोलूँगा, ठीक है। उसकी वजह से काफ़ी सारे इनिशिएटिव्स, काफ़ी सारे बेनिफिट्स जो मिले। 20 लाख तक आज की डेट में गवर्नमेंट हमको एक प्रोडक्ट डेवलप करने के लिए पैसा देती है एक स्टार्टअप को, किसी भी एक स्टार्टअप को अगर प्रोडक्ट डेवलप करना है तो। उसके बाद और 50 लाख रुपए तक आपको पैसे मिलते हैं वो प्रोडक्ट को आगे मार्केट में लेके जाने के लिए, है ना। उसके बाद प्राइवेट इन्वेस्टर्स है, उसके बाद बाकी सारे और काफ़ी सारे स्कीम्स भी है गवर्नमेंट के, अप टू 5 CR आपको मिलता है एज एन SME भी। तो काफ़ी सारी स्कीम्स गवर्नमेंट अच्छी स्कीम्स लेके आई है जिसकी वजह से ओवरऑल इकोसिस्टम को बेनिफिट हुआ है। अगर आप पूछे कंपेयर करने को बोले मुझे प्री एंड पोस्ट क्या था, आई थिंक ये गवर्नमेंट ने जो इनिशिएटिव्स लिए हैं इसने बहुत ही अच्छा बूस्ट दिया है स्टार्टअप इकोसिस्टम को ओवरऑल। आज अगर हम हिंदुस्तान की बात करें, we are the third largest startup ecosystem in the world and second best in terms of quality.
है ना? जो इन्वेस्टर्स है, angel investors have grown by 15x in last seven years, या पंद्रह गुना इन्वेस्टर्स बढ़े हुए। पहले इन्वेस्टर्स का मतलब यही होता था कि एक करोड़, दो करोड़, पाँच करोड़ लगाने वाला इंसान एंजल इन्वेस्टर बन सकता था। आज एक छोटी टिकट साइज वाला इन्वेस्टर भी, अगर मुझे लाख, दो लाख रुपया लगाना है, कलेक्टिवली हम लोग साथ में आके एक फंड क्रिएट करके लगा सकते हैं वाया एंजल ग्रुप्स, है ना? तो ये सारी चीज़ें बदली है।
ये सारी चीज़ें बदली हैं। एक युवा क्या सोचता है, क्या मिल रहे हैं अवसर? अगर बात कर लें हमारी जनरेशन को जो ग्रेजुएट हो रहे हैं, जो पीजी कर रहे हैं, उनको एक अच्छा अवसर मिल रहा है देश में?
जी बिल्कुल, और इस आ, हमारे समिट का मिशन ही यही है कि युवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा हम इन्वेस्टमेंट दिलाएं स्टार्टअप्स को, और क्योंकि हम ऑलरेडी चार पांच गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ चुके हैं, स्किल स्किल डेवलपमेंट इंडिया के संग भी जुड़ चुके हैं हम, तो हमारा एक ये भी उद्देश्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम यहाँ पर रोज़गार पैदा करें, ताकि आने वाले समय में इंडिया में जो प्रॉब्लम है युवाओं को लेकर के, बेरोज़गारी और ये सारी चीज़ें हैं, वो धीरे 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 ख़त्म हो रही हैं।
ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या आप यहाँ पर जो ऑर्गेनाइज हो रहा है, जो कार्यक्रम जो आयोजित किया जा रहा है, उसके बारे में हम चाहेंगे कि ज़रा आप जानकारी दें।
ये दो दिन का कार्यक्रम आयोजित है और यह एक प्लेटफॉर्म है जो कि गवर्नमेंट से भी मदद हो रही है। यहाँ पे अपने चार डिपार्टमेंटल है गवर्नमेंट की जो पूरी तरह से सहयोग दे रहे हैं आपके, और ये एक अच्छा अच्छा प्लेटफॉर्म है जो कि स्टार्टअप और इन्वेस्टर के बीच की जो दूरी ख़त्म करता है। उनकी बात इन्वेस्टर अच्छे सुनते हैं और स्टार्टअप जगह जगह से आए हैं और हर हर एक संभव मदद इन्वेस्टर ने बोला है कि हर एक संभव मदद पूरे स्टार्टअप को भी देंगे।
बीते दशकों की बात कर लें तो क्या बदलाव आया है, क्या एक बेहतर माहौल मिला है इन्वेस्टर को भी?
हाँ, अभी जो सिचुएशन है उसमें इन्वेस्टर्स को का, काफ़ी ज़्यादा युवाओं को डेवलपमेंट का मौका मिला है कि इन्वेस्टर्स के साथ कनेक्ट हो सके एक प्लेटफॉर्म पे। इस आयोजन के माध्यम से हम लोग का एक ही प्रयास था कि यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा युवाओं को, छोटे उद्यमी को ला के इन्वेस्टर से कनेक्ट किया जाए, उनको सरकार की नीति पॉलिसी से जोड़ा जाए, जिसमें हमें चार विभाग ने सरकार की, उत्तर प्रदेश सरकार ने कोलैबोरेशन से किया है। जो भी सहयोग था उन्होंने पूरा सहयोग दिया हमें, एंड नई टेक्नोलॉजी से भी जोड़ा है कि आगे हम लोग उस पर काम करें।
बिल्कुल, नई तकनीक हो या फिर युवाओं को रोजगार देने का माध्यम हो, इस पर सरकार द्वारा दावा किया गया है कि कहीं ना कहीं युवाओं को बड़ी संख्या में अवसर मिले हैं। आपको क्या लगता है सर, बदलाव क्या आया है बीते दशकों में?
बदलाव ये आया है कि एस्पिरेशनल बहुत ज़्यादा हो गया है आज का युवा, who wants to, जो कि नहीं सिर्फ चाहता है कि वो जॉब करे, वो जॉब प्रोवाइडर भी बनना चाहता है। वो एस्पिरेशन हमने देखा हुआ है, बढ़, देखा है बढ़ते हुए। इंडिया का प्राइड विश्व में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ किया है। बहुत सारे India origin products are now being exported, उनको एक्सपोर्ट किया जा रहा है, which is again बहुत एक बड़ा सेक्टर है जहाँ पे इंडिया अल्टरनेटिव प्रोडक्ट्स जाएँ और विश्व में अच्छा करें। ये हो पाया है थोड़ा सा गवर्नमेंट की मदद से, थोड़ा सा हमारे एंटरप्रेन्योर्स की क्वालिटी बढ़ी है और काफ़ी काफ़ी इसमें रोल रहा है पूरे स्टार्टअप इकोसिस्टम का कि वो मच्योर किया है उन्होंने इसको। तो वो कैपिटल जो अब अट्रैक्ट कर पा रहे हैं, जब मोदी जी इतने सारे विजिट कर रहे हैं इतने सारे कंट्रीज़ में, वो बहुत सारा कैपिटल भी अट्रैक्ट करके इंडिया लेकर आ रहे हैं एफ डी आईज वगैरह के through, and that has really helped the ecosystem In general to rise. तो वो कैपिटल से जैसे यहाँ पे ये डिस्ट्रीब्यूट करना है, अब छोटे छोटे जो स्टार्टअप आइडियाज़ आ रहे हैं उनमें बहुत लोगों का नुकसान होगा, बहुत सारे स्टार्टअप्स फेल करेंगे, बट बहुत सारे स्टार्टअप्स बहुत सक्सेसफुल भी निकलेंगे। जो आज हमने देखा है यूनिकॉर्न्स सो टू से इतने बढ़ गए हैं, हम ये नहीं देखते कि नीचे उन्होंने कितनी जॉब भी दी है। उन्होंने तीन लाख ड्राइवर्स को इनेबल किया है। अगर वो स्विगी जोमेटो के बात करें हम, अगर हम ऊबर ओला की बात करें तो उन्होंने अगेन ड्राइवर इकोसिस्टम को बढ़ावा दिया है। तो ऐसे बहुत सारे डिफरेंट सेगमेंट्स में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आया है क्योंकि एंटरप्रेन्योर की क्वालिटी बढ़ी है, गवर्नमेंट का सपोर्ट भी रहा है उसमें, and I think this is a one way traffic, ये सिर्फ बढ़ता ही रहने वाला है।
देखिए, विश्व सर एक आर्थिक मंदी से भी जूझ रहा है, तो ऐसे हालात में क्या भारत, आप अच्छी तरह से समझ रहे होंगे, भारत की स्थिति रोजगार क्षेत्र में कैसी है? क्या सामान्य है या सामान्य से थोड़ा कम है रोजगार क्षेत्र?
बिल्कुल आपने सही बात बोला और पिछले से अब समय में काफ़ी बदलाव आए हैं और बदलाव इस सेंस में आया कि इस तरह के जो प्लेटफॉर्म मेरे लोगों ने प्रोवाइड कराया है या इन लोगों ने प्रोवाइड कराया है, इससे एक मतलब एक लोगों को हुनर दिखाने का अपना मौका मिला है, आके अपने इस प्लेटफॉर्म पे दिखा सके। पहले कोई इस तरह से कोई फंड हाउस नहीं थे कि आके उनको पैसा मिल सके या कोई देख सके, लेकिन इन्होंने इतना अच्छा प्लेटफॉर्म दिया, उसके वजह से हम लोग जैसे इन्वेस्टर आके इनके प्रोग्राम को देखते हैं और इनके प्रोडक्ट को देखते हैं और वाकई वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट ये लोग बनाए हैं, बना रहे हैं और बनाने जा रहे हैं। अगर इनको अगर सहयोग मिला जाए तो ये बिल्कुल ही बहुत आगे और बहुत कोई बड़ी कंपनी बनने में बिल्कुल भी इनको कोई रोक नहीं सकता और ये बहुत आगे बढ़ेंगे। जो आज छोटे हैं आज बहुत बड़े बन सकते हैं।
तो ऐसे में ये थी हमारी इन्वेस्टर के साथ खास बातचीत और निश्चित तौर पर जो सरकार की तरफ से जो दावा किया जा रहा है उन्हीं बातों को लेकर हमारी भी इनसे खास बातचीत थी। वैसे आने वाले चुनावी दौर में ये देखना होगा कि युवाओं का भरोसा किस पर जाता है। ABPLIVE के लिए निशांत चतुर्वेदी, वाराणसी।